Hello friends, welcome to RC info. मेरा नाम रीता चौधरी है और आज जो हमारा टॉपिक है dialysis water system है। इससे पहले dialysis कॉम्प्लिकेशन पे मींस की कॉम्प्लिकेशन ऑफ hemodialysis पे वीडियो आ चुके हैं, जिनका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी। तो जो लोग पहली बार देख रहे हैं या पहले जिनके वीडियोस रह गए हैं तो वो डिस्क्रिप्शन में जाके मेरे सारे वीडियोस देख लें, जिसमें कि General knowledge के भी वीडियो इंक्लूड होंगे और dialysis के भी, ठीक है। और बाकी मेरा आपसे यही कहना है कि मेरा चैनल न्यू है और मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें, like करें, share करें, कमेंट ज़रूर करें। अगर कुछ भी गलती होती है आप बताएंगे तभी मैं उनको सही कर पाऊँगी, ठीक है। और अगर आप मेरे चैनल को subscribe करेंगे तो मैं मोटिवेट होकर और अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊँगी, क्योंकि मोटिवेशन लाइफ में बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो बस यही है कि subscribe करेंगे तो मोटिवेट होंगी तो और अच्छी चीज़ें आपको अपने चैनल पे लेकर आऊँगी। तो आज का जो टॉपिक है वो मैं शुरू करती हूँ, dialysis water system. हमारे dialysis के लिए जो water system मतलब R.O system लगा होता है उसमें पानी कहाँ से आता है। देखिए वहाँ पे R.O system में तीन जगह से पानी आता है। एक ग्राउंड system, एक ground water system होता है, एक surface water system और थर्ड हमारा जो सोर्स है वो क्या है, म्यूनसिपल वाटर, ठीक है। अब जो ग्राउंड वाटर है वो हमें कहाँ से मिलेगा? ग्राउंड वाटर हमें मिलता है कुएँ से, झरने से और बोरवेल से। लेकिन ये जो ग्राउंड वाटर है इसमें inorganic material like calcium और आयंस ज़्यादा होते हैं। अब इनऑर्गेनिक मटेरियल वो होते हैं जो चीज़ें जो मतलब मटेरियल कार्बन से मिलके बने होते हैं उनको हम ऑर्गेनिक बोलते हैं, और जो कार्बन से नहीं मिलके बने होते उनको इनऑर्गेनिक बोलते हैं, ठीक है। तो जो ग्राउंड वाटर होता है उसमें इनऑर्गेनिक मटेरियल, इसके साथ साथ जो एंडोटॉक्सिन बैक्टीरिया बैक्टीरिया और वायरसेस होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है सरफेस वाटर। सरफेस वाटर में हमारा रिवर और तालाब आते हैं। अब रिवर तो आप अपनी यमुना रिवर देख लीजिए, कितना सारा इंडस्ट्री पॉल्यूटेंट्स यहाँ पे जाता है। हमारे यहाँ का भी कूड़ा और सीवर वगैरह का भी पूरा पानी कहाँ गिर रहा है, यमुना रिवर में ही गिर रहा है, ठीक है। तो जहाँ पर भी रिवर से dialysis होती होंगी वो पानी कितना ज़्यादा हार्मफुल होता होगा, क्योंकि जो सरफेस वाटर जो कि रिवर से या लेक से आ रहा है, ठीक है, उसमें बहुत ज़्यादा तो पॉल्यूटेंट्स होंगे, केमिकल होंगे, टॉक्सिन्स होंगे और डर्ट होगी और पता नहीं क्या क्या होगा उसमें, ठीक है। तो ये तो काफ़ी हार्मफुल वाटर है सरफेस water system, ये इवन ग्राउंड वाटर से ज़्यादा हार्मफुल है। नेक्स्ट आता है municipal water system. Municipal water system में आप जितने भी शहर में हम लोग रह रहे हैं वहाँ पे तो एमसीडी वाटर आता है, चाहे वो वो वाटर ग्राउंड वाटर या सरफेस वाटर से ले रहा है, लेकिन म्यूनसिपल वाले जो एमसीडी वाले हैं वो पानी हमें क्या करके दे रहे हैं, साफ़ करके दे रहे हैं, हमारे पास साफ़ पानी भेज रहे हैं। इस साफ़ पानी में भी क्लोरीन, फिटकरी और क्या फ्लोराइड ज़्यादा होता है, जिसे हम फ्लोरीन भी बोलते हैं, ठीक है, ये ज़्यादा रहता है। अब जब ये पानी हमारे dialysis के जो R.O system है, ठीक है, इसमें आता है तो हमारा R.O system का ये काम होता है कि इस पानी को पूरी तरीके से साफ़ सुथरा, मतलब अल्ट्रा प्योर वाटर बना के जहाँ पर भी हमारा dialysis सेंटर है या यूनिट है वहाँ पे इस प्योर वाटर को पहुँचाएँ और अच्छी dialysis दे। साथ में ये पानी hemodialysis में तो यूज़ होता ही है, साथ में जो पाटे पार्ट भी बनता है जिसे हम डायलिसिट बोलते हैं, वहाँ पर भी यही पानी यूज़ होता है R.O वाला, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं कि जो dialysis R.O water system है इसको कैसे ये काम करता है। इसको दो parts में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला आता है pre water treatment components. Pre water treatment component जो होता है ये कई parts में, इसमें मतलब कई components होते हैं जो कि अपना अलग अलग काम करते हैं। अब कौन कौन से components क्या क्या काम करते हैं वो देखते हैं। सबसे पहला आता है welding and tempering valve. Welding and tempering valve वो चीज़ होती है, मैं आगे आपको फ़ोटो दिखाऊंगी कि ये क्या करेगा कि जो भी पानी आ रहा है, एमसीडी वाला जो पानी आ रहा है, उसके टेम्परेचर को कंट्रोल करके रखता है, ठीक है, बढ़ने नहीं देता। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी है तो तो थोड़ा बहुत तो बढ़ेगा ही, लेकिन नॉर्मल जो टेम्परेचर पे आ रहा है तो कोशिश करता है ये, मतलब इसका काम ही ये होता है कि एक नॉर्मल टेम्परेचर पे उसको मेंटेन करके रखे जो पानी आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट आता है बैक फ्लो प्रिवेंटर। हमारी dialysis unit में जितने पानी की नीड है उतना पानी आ गया, लेकिन फिर भी म्यूनसिपल वाटर से हमें और भी पानी मिल रहा है, तो ये बैक फ्लो प्रिवेंटर क्या करता है, एक्स्ट्रा पानी ना आए तो अगर इसको हम मतलब बैक फ्लो प्रिवेंटर के थ्रू हम उस एक्स्ट्रा पानी को वहीं भेज देते हैं जहाँ से वो आ रहा होता है। नेक्स्ट आता है बूस्टर पंप। बूस्टर पंप क्या करती है, एक मेंटेन प्रेशर पे, मतलब मानिए कि इसका प्रेशर 10 पी एस आई है तो उस 10 पी एस आई प्रेशर पे ही ये ज़्यादा पानी प्रोवाइड कराएगी। ऐसा नहीं है कि 20 पी एस आई कर दिया तो ये ज़्यादा कराएगी, नहीं, एक इसका जो बूस्टर पंप का एक मेंटेन प्रेशर है उसी पे ये आपको जितना पानी चाहिए उतने पानी को बढ़ा के देगी, मीन्स कि ज़्यादा पानी कम प्रेशर पे ऐसे करके देती है। ये मैं आगे बताऊंगी इसके बारे में, आप बस अभी इतना समझ लीजिए कि एक मेंटेन प्रेशर पे ज़्यादा पानी दे रही है, ठीक है। नेक्स्ट इसका components है फिल्टर। अब ये जो फिल्टर है प्री वाटर component system के, ये तीन होते हैं। सबसे पहला आता है हमारा मल्टीमीडिया और सेडिमेंट फिल्टर। ये जो मल्टीमीडिया system है ये मल्टीपल लेयर से बना होता है, किस किस की, सैंड्स की, कोल की और गार्नेट की, जो कि डिफरेंट डिफरेंट साइज़ की होती हैं। ये मल्टीमीडिया फिल्टर फिल्टर जो है ज़रूरी नहीं है कि हर यूनिट में होगा, ठीक है, कई यूनिटों में ये नहीं होता क्योंकि इसकी जगह पे माइक्रोन फ़िल्टर यूज़ कर ले जाते हैं, क्योंकि ये मल्टीमीडिया फ़िल्टर से माइक्रोन फ़िल्टर ज़्यादा सस्ते होते हैं, ठीक है। इस मल्टीमीडिया फ़िल्टर का काम क्या होता है कि ये जो पानी में सैंड आता है या डर्ट आती है या सिल्ट आती है, कोलाइडल मैटर्स आते हैं, उनको ये जो म्यूनसिपल वाटर आया है उससे रिमूव करता है, नेक्स्ट फिल्टर है इसका ग्रेनुलर एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर। अब ये ग्रेनुलर एक्टिवेटेड कार्बन फिल्टर जो होता है ये एक्टिवेटेड कार्बन से मिलके बना होता है, ठीक है। और इसका जो मेन काम है, ये क्या करता है, कैसे काम करता है, वो मैं अदर वीडियो में जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे उसमें मैं बता रही हूँ। अभी मैं सिर्फ आपको समझाने के लिए बता रही हूँ कि इसका मेन वर्क क्या है कि जो पानी आ रहा है म्यूनसिपल वाटर, उसमें से क्लोरीन और क्लोरामाइन को हटाता है। आप लोगों को फिर भी इसमें पढ़ना हो तो आप पढ़ सकते हैं, मैंने इसमें लिखा हुआ है जो। इसके बाद आता है थर्ड फिल्टर हमारा वाटर सॉफ्टनर फिल्टर। ये वाटर सॉफ्टनर फिल्टर क्या करता है कि जो पानी की जो म्यूनसिपल वाटर आ रहा है उसकी हार्डनेस को कम करता है। उसकी हार्डनेस को कैसे कम करेगा, ये कैल्शियम और मैग्नीशियम को जो म्यूनसिपल वाटर आ रहा है उसमें से हटाता है, ठीक है। अब ये आयंस के थ्रू मतलब हटाएगा, आयन सोडियम क्लोराइड, मतलब इसमें क्या होता है सॉफ्टनर में एक सोडियम मतलब नमक रखा होता है रीजनरेशन के लिए, वो मैं आगे बताऊंगी। तो उसके थ्रू ये क्या करता है कि कैल्शियम को और मैग्नीशियम को पानी से हटाता है और जो वाटर की जो हार्डनेस है उसको कम करता है, ठीक है। नेक्स्ट इसका फिफ्थ पार्ट है प्री ट्रीटमेंट सिस्टम का, केमिकल फीड टैंक। अब केमिकल फीड टैंक क्या है? केमिकल फीड टैंक में क्या रहता है, सल्फ्यूरिक एसिड होता है इस फीड टैंक में, और इसका मेन काम क्या होता है कि ये पीएच लेवल को कम करता है। कभी-कभी क्या होता है कि जो हमारा कार्बन टैंक है उसकी पीएच काफ़ी बढ़ जाती है, दैट सिचुएशन में ये केमिकल फीड टैंक उस कार्बन टैंक के पीएच लेवल को कम करता है। अब दूसरा पार्ट आता है हमारा पोस्ट water treatment component. पहला हमारा क्या हो गया, प्री वाटर components, जिसमें कि हमने पांच parts पढ़े उसके फिल्टर और आपका feed water, chemical feed water वाला और बूस्टर पंप वगैरह लाइक दैट, ठीक है, ये सब पढ़े। अब नेक्स्ट हमारा पोस्ट water treatment component. अब पोस्ट water treatment component जो होता है ये इसको मेनली हम क्या बोलते हैं, reverse osmosis, क्योंकि ये पोस्ट water treatment system है ये कैसे काम करता है, दो चीज़ों से, मतलब इसमें दो चीज़ें इंक्लूड होती हैं, एक होता है प्यूरिफिकेशन और दूसरा प्रोसीजर इसमें क्या होता है, distribution, ठीक है। अब प्यूरिफिकेशन में क्या होता है, it is done with the help of reverse osmosis. अब प्यूरिफिकेशन कैसे होता है, प्यूरिफिकेशन होता है मतलब पोस्ट water treatment components दो प्रोसीजर में काम करता है, एक प्यूरिफिकेशन में और दूसरा क्या है, distribution. प्यूरिफिकेशन जो होता है वो होता है R.O system की हेल्प से, जिसको हम मेनली R.O पढ़ते हैं, ठीक है। तो R.O की हेल्प से या फिर नेक्स्ट है डी आयोनाइज्ड टैंक के थ्रू, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं कि जो R.O system होता है वो मेजॉरिटी ऑफ एलिमेंट्स को, मतलब फिल्टर वगैरह ने तो जो एलिमेंट्स रिमूव किए ही किए, लेकिन जो R.O हम जिसे हम R.O बोलते हैं ये पोस्ट water treatment system में आता है, ठीक है। और ये पोस्ट water treatment component जो होते हैं इसके दो procedure, purification and distribution. Purification जो प्रोसीजर है वो reverse R.O system, reverse osmosis system के थ्रू और डीआयोनाइजेशन टैंक के हेल्प से आगे बढ़ता है, ठीक है। अब reverse osmosis system में काफ़ी सारे parts होते हैं जो डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स को रिमूव करते हैं पानी से, जो कि मैं आगे बताऊंगी, लेकिन अभी मैं सिर्फ इतना बता रही हूँ कि इस R.O system में कौन-कौन से parts होते हैं। सबसे पहला R.O membrane, R.O system का parts है। दूसरा है R.O pump या हाई प्रेशर पंप, थर्ड है प्रेशर गॉज, फोर्थ है कंडक्टिविटी वाटर फ्लो, फिफ्थ है कार्टी, कार्टिरिज प्री फिल्टर, नेक्स्ट है एंटीस्केलेंट, इसके बाद UV lamp, again main board with display control panel या कंट्रोल पैनल भी बोल दीजिए, फिर है पायरोजन फिल्टर, ठीक है। ये नाइन parts जो होते हैं ये R.O system के होते हैं, ठीक है। और ये नाइन जो जितने भी parts हैं इनका अपना अपना अलग अलग work होता है, जो नेक्स्ट वीडियो में बताती हूँ। अब आता है distribution. जब ये हमारा R.O system पूरा पानी को जब अच्छी तरह से सफाई कर देता है, उसके बाद ये पूरा पानी हमारा जो स्टोरेज टैंक होता है वहाँ जाता है और इस स्टोरेज टैंक से ये पानी डिस्ट्रीब्यूटर पंप के थ्रू डिस्ट्रीब्यूट होता है hemodialysis unit में, और सभी मशीनों को और जहाँ पर भी डायलिसिस वगैरह बनता है वहाँ तक ये पानी पहुँचता है। तो ये था हमारा pre water R O system components और post water, post water component, ठीक है। अब ज़रूरी नहीं है, अब दूसरा आता है हमारा डी आयोनाइज टैंक। अब ज़रूरी नहीं है कि हर जगह डी आयोनाइज टैंक लगा होगा, ठीक है। बहुत सारे सेंटरों पे डी आयोनाइज टैंक नहीं लगा होता, क्योंकि उसके बदले में इनके पास फिल्टर्स होते हैं, अल्ट्रावायलेट इरिडेटर्स होते हैं और वही ये सारा काम कर देती हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि सब जगह जो डी आयोनाइज टैंक है वो हो ही हो, ठीक है। तो ये था आज का हमारा वीडियो। और इसके अलावा मैं आपको ये पिक दिखा रही हूँ जो कि शायद ना समझ में आए, लेकिन मैं आपको बता ही देती हूँ। एक मिनट, देखिए यहाँ पे ये मैंने सारा कुछ दिया हुआ है पिक्चर, तो इसमें सारा कुछ लिखा हुआ है कि कौन सा कहाँ पे कैसे है कैसे नहीं है। तो आप यहाँ से इसको देख सकते हैं, क्योंकि ये बहुत छोटा-छोटा है और फिर भी मुझे जितना दिख रहा है उतना मैं बता देती हूँ। जैसे ये हमारे फ़िल्टर दिए हुए हैं, ये मल्टीमीडिया फ़िल्टर दिया हुआ है, ये कार्बन फ़िल्टर है दोनों, क्योंकि कार्बन फ़िल्टर दो होते हैं, प्राइमरी कार्बन फ़िल्टर और सेकेंडरी कार्बन फ़िल्टर। ये R.O का बता रही हूँ, ये मेन कंट्रोल पैनल जो मैं बता रही थी, ये सॉफ्टनर है। और जो मैं बता रही थी ना एन ए सी एल वाला, ये सॉफ्टनर के पास में ये ब्रिंग सॉल्यूशन होता है, ठीक है। तो ये वही सॉल्यूशन एन ए सी एल वाला जो सॉल्यूशन है, ये जिसे हम नमक भी बोलते हैं, तो ये नमक लगा हुआ है। ये माइक्रोन फिल्टर वगैरह, लेयर वगैरह ये सब उसकी दी हुई हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये ऊपर की तरफ बाल्व वगैरह लगे हुए हैं, बूस्टर पंप है ये, ठीक है। उसके बाद ये आगे पानी जा ही रहा है फिल्टर्स में, आगे फिल्टर्स के लिए आ रहा है। तो पूरा का पूरा है, मैं नेक्स्ट वीडियो पे इसका क्लियर पिक्चर लेकर आऊँगी। तो आज का ये हमारा वीडियो था, अगर आपको दिखाई दे तो प्लीज़ आप इसमें से थोड़ा सा बड़ा करके इसको देख लीजिएगा समझने के लिए, ठीक है। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो please like, share, subscribe and comment ज़रूर करिएगा। Thank you.